सिक्किम को आज मिलेगा पहला एरपोर्ट पीए मोधी करेंगे उद्गाटन दुनिया की सबसे बड़ी हेल्स सर्विस योजना की शुरुआत करने के बाद आज प्रधान मंत्री मोधी सिक्किम के दौरे पर है यहाँ प्रधान मंत्री राज्य के पहले हवाई अड़े का उद्गाटन करेंगे पीए मोधी इसके लिए रविवार शाम को ही ग्यांग टॉक पहुँच गए थे अंडर वर्ल डॉन अबुसालिम के भाई के साथ दिखे शिफपाल मंच पर किया सम्मान यूपी के लखनाओं में रविवार को शिफपाल यादव अंडर वर्ल डॉन अबुसालिम के भाई अबुजैश के साथ मंच पर शिरकत करते दिखाई दिये यही नहीं शिफपाल सिंग यादव ने उठकर अबुजैश के हातों में स्मृती चिन भी दिया बंभोले की जैकारे के साथ आज अमेठी में होगा शिफपख्त राहूल का स्वागत कॉंग्रेस अध्यक्ष राहूल गांधी क्यलाश मांसरोवर यातरा से लोटने के बाद सोमवार को दो दिबसी दोरे पर अपने सांसदिय शेत्र अमेठी पहुँच रही है इस बार राहूल को शिफप भक्त के तौर पर प्रोजेक्ट करने की तयारी की गई है बंभोले के नारों के बीच राहूल गांधी का स्वागत किया जाएगा मालदीव में बड़ा उलट फिर राष्ट्रपती चुनाव में विपक्ष के उमीदवार इब्राहिम मोहमद सुली जीते मालदीव के राष्ट्रपती चुनाव में विपक्ष को भारी जीत मिली है इन आशंकाओं के बीच के चुनाव में गडबड़ी हो रही है और यामीन प्रशासन अनुचित सरीकों का सहारा ले रहा है पाकिस्तान को करारी हार भारत ने दिखाया जलवा पाकिस्तान के खिलाव रविवार को खेले गई सूपर चार के मुकाबले में टीम इंडिया को भारी जीत मिली उसमें जस्परीत बुमरा का भी बड़ा एहम रोल है उसे ताल के झालकिस्तान के जले उचस्तान के जलिए ही ओग्धित उसमें अपिल खे चारे को सही डिए।